Welcome back to Jago Dunya. मैं हूं फारूक हसन और मेरे साथ मौजूद हैं सुंदस जमील और मर्ज की नब्ज तक सेगमेंट है और आज हमारे सेगमेंट में कौन मौजूद है?
इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रेक पे जाने से पहले भी बताया था, Dr. Shohail Chugtai जो सीईओ हैं चुगताई लैब के एंड डीन है सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज के। आज हम बात करेंगे अनीमिया के हवाले से एंड अनीमी अनीमिक पेशेंट्स कौन होते हैं, खून की कमी के हवाले से हम बात वैसे तो करते हैं इससे।
सामने डॉक्टर हम्म
So you can call in as well. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, how are you Doctor साहब?
वालेकुम सलाम। Very fine.
अनीमिया की हम जब बात करते हैं, एक्चुअली में ये है क्या?
या अनीमिक कहते हैं ना, पेशेंट्स अनीमिक है।
हाँ, अनीमिक पेशेंट होता है।
सादा सी बात कि हमारा खून जो है ना बहुत सारे बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट काम खून का ये है कि क्योंकि हमारा ज़िंदगी का लम्हा बलम्हा दारोमदार ऑक्सीजन पे है, तो खून जो है वो फेफड़ों से ऑक्सीजन लेके अब हमारे जिस्म के हर सेल को पहुंचाता है।
हम्म
हम्म
तो खून के अंदर जो मुख्तलिफ तरह के सेल्स होते हैं, खलिए होते हैं, एक सेल्स होते हैं जिनको रेड ब्लड सेल्स कहते हैं।
जी जी <coughs> एक वाइट ब्लड सेल्स।
हाँ, एक red blood cells, white blood cells और भी। तो जो रेड ब्लड सेल्स हैं उनका उनमें एक चीज़ होती है हीमोग्लोबिन। वो इस ऑक्सीजन को लंग्स से लेके तो सारे जिस्म में पहुंचाते हैं। इस तरह से हमारे जिस्म का हर सेल जो है वो ज़िंदा रहता है और अपना काम जो है वो सही सही से परफॉर्म करता है। अगर किसी वजह से ये हीमोग्लोबिन कम हो और उसकी बहुत सारी वजूहात हैं तो उसको हम अनीमिया कहते हैं।
ठीक है,
उसको कहते हैं ये खून की कमी हो गई और बेशुमार इसकी वजूहात हैं। और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारे जिस्म का हर सिस्टम जो है उसका एक काम करने का तरीका है और वो ठीक से काम कर रहा होता है। अगर कोई भी निज़ाम जो है अपने रूटीन के काम से अगर आप समझिए कि इसमें कोई आगे पीछे हो गया, ये ठीक से काम नहीं कर रहा, आपको चलने में दर्द होती है, आपको सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, आपके हाथ पाँव सो जाते हैं, तो सब कुछ गड़बड़ है।
हम्म
अच्छा डॉक्टर साहब, सॉरी बात आपकी इंटरप्ट कर रही हूँ। अक्सर जब हम बात करते हैं अनीमिक पेशेंट्स के हवाले से तो घर बैठे हुए लोग कहते हैं, हाथों को देखते हैं कि भाई अगर हाथ ज़्यादा पिंक नहीं है तो इसका मतलब है खून की कमी है, आंख अगर बिल्कुल पीली है या सफ़ेद हो गई है, खुदा ना खास्ता पीली तो नहीं बट सफ़ेद है तो इसका मतलब है खून की कमी है।
हम्म नहीं, वो तो मुहावरतन भी कहते हैं कि आंखें सफ़ेद हो गई हैं।
तो वही ना, वो इसीलिए मैं पूछ रही हूँ कि डॉक्टर साहब मुझे ये नहीं, हम एग्जॉर्सिज्म की नहीं बात करें तो एमिली रोज़ की तरफ जा रहे हैं, वो हॉरर मूवी की बात हो रही है। तो डॉक्टर साहब मुझे बताएं, इससे भी पता चलता है कि अनीमिक है पेशेंट के नहीं?
बहुत सारे लोग आपको ये कहेंगे आज तुम बहुत पीले लग रहे हो, या कोई कहेगा हाँ जैसे आपने कहा कि तुम्हारे हाथ जो हैं बहुत सफ़ेद हो गए।
हम्म
ये जो डायग्नोसिस है ना अपने यारों दोस्तों की और अपने घर वालों की और अपने इर्द गिर्द वालों की कि तुम्हें ज़रूर कोई चीज कोई मसला है, इसके पीछे कभी नहीं जाना चाहिए।
हम्म
अगर आप खुद महसूस करें कि आपको कोई मसला है, आपके काम करने में कोई दुश्वारी हो रही है, तो आपको सीधे एक क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
हम्म
वो क्वैक क्वैक के पास फलां हकीम और फलां जो है वहाँ पे बैठा हुआ, सड़क पे बैठा।
सेल्फ मेडिकेशन ना करें कभी भी।
खुद से कोई दवाई कभी नहीं लेनी, सेल्फ मेडिकेशन कभी नहीं, खुद से अपना इलाज कभी नहीं करना। फलां को ये मसला था, उसने कहा कि तुम ये चीज़ लेना शुरू कर दो तुम ठीक हो जाओगे, ऐसे कभी नहीं करना। इन चीज़ों के अक्सर नुकसान होते। अनीमिया के रेफरेंस से भी अगर इस तरह के कोई मामलात हैं, इस तरह के कोई सिम्टम्स हैं आपको, तो आपको एक क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
अच्छा, आयरन की अगर हम बात करते हैं तो जिस तरह कैल्शियम की गोलियां ले लेते हैं, मल्टी वाइटामिन्स की गोलियां लोग खा लेते हैं बजाय इसके कि ग़िज़ा के ऊपर तवज्जो दें, तो आयरन की भी गोलियां खानी चाहिए?
हम्म।
और अगर गोलियां नहीं खानी चाहिए तो कौन कौन सी खुराक है जिसमें इसकी होती है?
पालक पालक।
यही बात मैं कहना चाहता हूँ, हमने इसको कोई चीज़ तजवीज़ नहीं करनी कि अगर आपको अनीमिया तो आप ये काम, आप ये दवाई लें, नहीं। अगर आपका अनीमिया है तो डॉक्टर के पास जाइए। बहुत ज़रूरी है कि आप पता लगाएं कि ये अनीमिया किस वजह से है, क्या आयरन की कमी की वजह से है, क्या किसी और विटामिन की कमी की वजह से है, या आपके जिस्म में कोई ऐसी बीमारी है।
ठीक है,
बहुत सारी बीमारी है जैसे ट्यूबरक्लोसिस है, जैसे और क्रॉनिक किस्म की इन्फेक्शन है जिस्म के अंदर। बहुत दफ़ा ऐसे हुआ कि एक मरीज़ आया इसी तरह के सिम्टम्स के साथ, जिसको जी सांस चढ़ना शुरू हो जाती है और दिन का काम ठीक से नहीं होता। आप उसके जब टेस्ट करते हैं तो देखते हैं उसके तो गुर्दे जो हैं उनमें तकलीफ खराबी है, उनका यूरिया क्रेटिनिन हाई हुआ है और किडनीज के अंदर डिजीज़ हो गई हुई है।
हम्म। सही।
तो इसलिए मैं बार बार एम्फेसाइज करता हूँ, एक तो सेल्फ मेडिकेशन, जैसे आपने कहा खुद से दवाई कोई नहीं लेनी चाहिए, या किसी के कहने से कि जी तुम ये ले लो तो ठीक हो जाओगे।
ठीक है, हमारे यहाँ ये बड़ा गलत है ना।
और क्वैकरी हमारे मुआशरे का कर्स है, हमारे मुआशरे का एक अजाब है जो क्वैकरी है, जिसकी वजह से बेशुमार लोग जो हैं अपनी ज़िंदगियों को ख़राब कर लेते हैं और ज़िंदगी ज़िंदगियाँ गंवा बैठते
डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं, आपने जो एनीमिया की बात की, ऑब्वियसली एक मेजर कॉज का मैल न्यूट्रिशन है, मतलब आपकी खुराक प्रॉपर नहीं है तो आप एनीमिया हो जाएगा।
जी।
तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पे हमारी लाइक काफ़ी आबादी जो है बिलो पावर्टी लाइन रहती है, तो इसका मतलब कि वो सारे फिर एनीमिया के पेशेंट्स होंगे?
अनीमिया, वही मैंने कहा, एक तो हमारे सर्वे कोई नहीं है कि हम देख सकें कि कौन सी बीमारी कितनी ज़्यादा है, लेकिन खुराक की वजह से आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया हमारे मुल्क में बहुत कॉमन है, क्योंकि खुराक में हमारे आम तौर पे लोगों की खुराक जो है वो एक क्वालिटी की खुराक नहीं, अगरचे हमारे विलेजेस में, रूरल एरियाज़ में जो रोज़मर्रा की खुराक है, साग वगैरह जो खाते हैं, उसके अंदर बहुत सारी बहुत सा आयरन होता है, लेकिन देखने की ये ज़रूरत है कि उस तक भी कितनी पॉपुलेशन की एक्सेस है।
देसी खुराक है, ठीक।
हमें अगर रूरल एरियाज़ में जाएं, मुझे इत्तेफाक होता है मैं उसी एरिया में, मेरा मेडिकल कॉलेज है, उसके इर्द गिर्द जब मैं पॉपुलेशन को देखता हूँ, दस साल का जो बच्चा है वो छः सात साल का लगता है, मेल नरिश्ड। अनीमिया तो होएगा, वो वैसे ही टोटली मेल नरिश्ड है।
डॉक्टर साहब सॉरी, हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है, but thank you very much for such an informative session.
Thank you so much.
इंशाल्लाह we'll continue this next time also.
Thank you so much.
ख़वातीन हज़रात, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर उमर आदिल और आई हेट लव स्टोरीज पे हम डिस्कशन करेंगे। स्टे ट्यून्ड टू JAGODUNYA.